Hello friends, welcome to Kiwano research and innovation channel में। Kodular के न्यू वर्जन में आपका जो भी एडवर्टाइजमेंट है, मोनेटाइजेशन है, अप्रूवल है, सब कुछ Google Ad Manager देखने वाला है। तो चलिए देखते हैं। फ्रेंड्स, मुझे ये जो अपडेट है Kodular का वो पसंद आया है, जहाँ पे मोनेटाइजेशन के लिए हमें बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट प्लेटफॉर्म का यूज़ करना पड़ता था। अ, अभी हमें सिर्फ Google Ad Manager का ही यूज़ करना है। इसका ये फ़ायदा ये हुआ कि हमें एडमॉब या स्टार्ट ऐप या इतने सारे जो प्लेटफॉर्म है वहाँ पे लॉगिन करके खुद का एड मैनेज करना बहुत मुश्किल होता था। अभी बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा क्योंकि एक छोटा सा प्लेटफॉर्म लॉगिन का आपको Kodular खुद प्रोवाइड करेगा। इसके लिए आपको कुछ गाइडलाइंस है जो Kodular ने प्रोवाइड किया है, वो हम वन बाय वन एक बार चेक कर लेते हैं। तो पहला जो है वो है ad manager. Actually ad manager होता क्या है? ऑब्वियसली ये गूगल का ही प्रोडक्ट है और यहाँ पे जो अ, सबसे ज़्यादा यूज़र्स हैं अ, जो यूज़ करते हैं प्लेटफॉर्म वो है एडमोब, वो भी गूगल का ही प्लेटफॉर्म है। Ad Manager जो थोड़ा सा इससे एडवांस है एडमोब से और बहुत ज़्यादा उसमें एक्स्ट्रा फीचर्स दिए गए हैं। ये जो प्लेटफॉर्म है वो गूगल जो है एड वेबसाइट और ऐप दोनों के लिए यूज़ होता है। यहाँ पे अगर देखा जाए Google ad manager versus Google AdMob, ये दोनों गूगल के ही प्रोडक्ट है, लेकिन यहाँ पे जो एडमोब है सबसे ज़्यादा यूज़ करते थे। इसके बाद आप इसको यूज़ नहीं कर पाएंगे, उसके जगह आपको Google Ad Manager use करना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए रेवेन्यू जो था शेयर का पहले तो सेवन परसेंट लेता था Kodular, अभी वो तीन गुना बढ़ गया है, ट्वेंटी वन परसेंट हो जाएगा। बस यहाँ पे आपको थोड़ा सा दिक्कत उठानी पड़ सकती है, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड्स। यहाँ पे जो गूगल एड ने बताया है कि हाई क्वालिटी एड्स वो आपके ऐप में प्रोवाइड करेगा, जिससे आपकी जो रेवेन्यू है वो आ, मेरे ख्याल से ज़्यादा फर्क तो नहीं पड़ने वाला, लेकिन थोड़ा तो फर्क ज़रूर पड़ेगा। रेवेन्यू प्रॉफिट शेयर के बारे में हम अ, अगले वीडियो में ज़रूर डिस्कस करेंगे। ओके, तो हम आगे बढ़ते हैं। हमारा जो सेकंड और इम्पोर्टेंट जो पार्ट है इनवाइटेड। आपको Google Ad Manager ये अगर प्लेटफॉर्म यूज़ करना है तो उसके कुछ प्रोसीजर होगी। आपको सबसे पहले उससे अप्रूवल लेना होगा। यहाँ पे एक अप्लाई का बटन है, वहाँ पे क्लिक करना है। सिंपली आपके सामने एक फॉर्म ओपन हो जाएगा, Ad Manager Kodular application. यहाँ पे सबसे पहले उससे अप्रूवल लेना होगा। यहाँ पे आपको खुद का मेल आईडी डालना है जिससे आपने Kodular से लॉगिन किया है। उसके बाद पूछेगा आप करंटली Kodular यूज कर रहे हैं या क्रिएटर हैं, तो इसे हाँ यस कर दीजिए, हम हैं। करंटली जो भी एडवर्टाइजिंग कंपोनेंट्स हम यूज कर रहे हैं, हाँ बिल्कुल कर रहे हैं।
और अपन कौन-कौन से जो प्लेटफॉर्म है यूज़ कर रहे हैं, एडमॉब हम कर ही रहे हैं, फेसबुक भी करते हैं और यहाँ पे स्टार्ट ऐप भी कर रहे हैं। यहाँ से आपको रिवेन्यू जो जनरेट हो रहा है वो कितना हो रहा है आपको फ्रेंड्स यहाँ पे आपको बताना होगा। ज़ीरो टू टेन है, टेन टू या twenty, ten to fifty dollars है, ये मेरा टेन टू फिफ्टी डॉलर्स है। यहाँ पे आपको प्रूफ देना होगा, एक रिसिप्ट आपको जनरेट जो होती है रेवेन्यू की एडमॉब पे या कहीं और जो प्लेटफॉर्म यूज़ करते होंगे उसका रिसिप्ट आपको यहाँ पे अपलोड करना ज़रूरी है, एग्जैक्ट उसी अमाउंट का जो आप बता रहे हैं कि मंथली आपको फिफ्टी डॉलर आता है। I agree करना है और सबमिट कर देना है। ओके फ्रेंड्स, ये आपको प्रोसीजर तो करना ही करना है। उसके बाद जब जो आगे का प्रोसेस है वो है Google Ad Manager कंपोनेंट्स है, वो कैसे यूज़ करते हैं, स्टार्ट कैसे किया जाए। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, जो start with Google Ad Manager कैसे करेंगे, यह फिलहाल तो इनवाइटेड ओनली दिया है, ये बीटा वर्जन है, अभी तो उसका फुल वर्जन जो है जल्दी लॉन्च होगा। यहाँ पे देखने वाली बात है, चाइल्ड अकाउंट आपको ओपन करना है। Kodular ये पेरेंट अकाउंट है, आपको एक छोटा सा चाइल्ड अकाउंट देगा जहाँ पे आप आपके एडवर्टाइजमेंट जो भी है, जितना भी आपने लगाया होगा, जो भी आपके ऐड अपलोड हो गए हुए होंगे वो वहाँ पे सब कुछ शो कराएगा। आपकी रेवेन्यू कितनी हुई, आपका परसेंटेज कितना कटा है और कितनी सी टी आर जो भी आपकी जनरेट हुई है, कितने क्लिक्स हुई है, सब कुछ आप Kodular के ही अकाउंट में लॉगिन करके चेक कर पाएंगे। फ्रेंड्स, यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन यहाँ पे मुझे थोड़ा सा एक इशू वहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत ये आ रही है कि आपको एलिजिबिलिटी शो करना पड़ेगा। जी हाँ, ये अकाउंट ओपन करने के लिए गूगल का एड मैनेजर अकाउंट हैंडल करने के लिए आपको एलिजिबल होना पड़ेगा। और एलिजिबिलिटी का ये रूल है, आपका एक ना एक कोई तो भी ऐप जो है वो Kodular से अप्रूवल होना ज़रूरी है और आपके ज़्यादा से ज़्यादा ऐप रिजेक्ट नहीं होना चाहिए। जब आप Kodular से अप्रूवल लेते हैं तो, तो आपको दिक्कत हो सकती है, आपको ये जो अकाउंट है आपके अकाउंट में एक्टिव नहीं हो सकता। मैंने यहाँ पे मेरे बहुत से ऐप जो है मोनेटाइज है तो मुझे कोई यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं आया है। देखिए यहाँ पे अगर आपका कोई भी ऐप अप्रूवल नहीं है या ज़्यादा से ज़्यादा ऐप रिजेक्ट हो चुके हो चुके हैं मोनेटाइजेशन के लिए, तो आपको ये अकाउंट हैंडल करने नहीं मिलेगा, आपका जो अकाउंट है वो एक्टिव नहीं हो पाएगा। तो न्यू यूज़र्स जो है, न्यू जो Kodular यूज़र है, ये ध्यान दीजिए, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन घबराने की कोई बात नहीं, आप नया अकाउंट ओपन करके ये अप्रूवल ले सकते हैं। सिंपली आप अप्लाई करके आप अभी जो हमने फॉर्म देखा था सेम वो फिल करना है, अप्लाई नाउ करके वो अप्रूवल हो जाएगा, आपको लिंक मिल जाएगी। हम देखते हैं कि जब हम अप्रूवल लेते हैं तो गूगल की तरफ से हमें एक मेल आता है, वो किस टाइप का मेल आता है तो हम आगे देखते हैं। फ्रेंड्स, जैसे ही आप वो फॉर्म सबमिट करते हैं तो आपको एक मेल आएगा।
और ये जो इनविटेशन का मेल रहेगा ये Kodular ने आपके अकाउंट से ऐड Google Ad Manager इसे सेंड किया होगा और ये मेल इस तरह से रहेगा। यहाँ पे कुछ क्राइटेरिया लिखा रहेगा, एलिजिबिलिटी, एलिजिबिलिटी क्या है आपकी वो लिखा रहेगा, आपका कम्युनिकेशन या जो भी बॉन्डिंग है Kodular के साथ कैसी है आपके ऐप से और आपके अप्रूवल से पता चलेगा। वहाँ पे व्यू रिक्वेस्ट पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसे क्लिक करोगे आपका जो फॉर्म है Google Ad Manager उनको सबमिट हो जाएगा। फिर वो चेक करेंगे आपकी एलिजिबिलिटी, आपको अप्रूवल देना है या नहीं। नीचे आइए फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए जैसे ही आपका अप्रूवल हो जाता है वैसे ही आप ऐड आपके शो होना शुरू हो जाएगा, आप एलिजिबल हो जाओगे। दो बिजनेस डेज यहाँ पे लगेंगे आपको ऐड जो आपकी है गूगल मैनेजर से, Ad Manager से अप्रूवल आने के लिए। दो दिन के अंदर आपको ये अप्रूवल मिल जाएगा। यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए पेमेंट्स का, यहाँ पे अगर जैसे ही आपका अप्रूवल आ जाता है तो इस तरह का मैसेज आपके Kodular अकाउंट में दिखाई देगा, your Kodular account is ready to show ad. ये कब होगा? जब Google Ad Manager आपके रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करेगा। देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही आपका जो है रिक्वेस्ट एक्सेप्ट हो जाएगा तो गूगल मैनेजर जो है, Google Ad Manager आपको एक कंट्रोल पैनल प्रोवाइड करेगा। और ये जो पैनल है Ad Manager का, ये आप Kodular के अकाउंट से ही आप हैंडल कर पाओगे। यहाँ पे आपको खुद का जो ऐप है वो ऐड करना होगा और ऐसा ऐप जो Kodular से अप्रूवल है वही आप यहाँ पे ऐड कर पाओगे। सिंपली एडमॉब जैसा ही है, आप सिंपल यहाँ से अपना ऐप ऐड कर सकते हो। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है क्योंकि आपको वही ऐप अपलोड करना है जो प्ले स्टोर में अब पब्लिश है, पहले से पब्लिश है, उसे ही आप ऐड के लिए अप्रूवल करा सकते हो। यहाँ पे देखिए कुछ रूल्स लिखे हैं ऐप आईडी के। यहाँ पे देखिए प्ले स्टोर में अगर है तो ही आप डाल सकते हो, अगर आपके पास प्ले स्टोर अकाउंट में आपका नहीं है तो यहाँ पे एक और एक ऑप्शन आपको Kodular ने प्रोवाइड किया है, जो होता है कि आप अगर आपका प्ले स्टोर में अगर नहीं है अकाउंट या आपका कोई ऐप प्ले स्टोर में पब्लिश नहीं है तो आपको जो आपका अकाउंट है, जो ऐप है, वो अदर कोई प्ले स्टोर अकाउंट जो है, for example Amazon app store, वहाँ पे तो भी आपका जो ऐप है वो पब्लिश होना बहुत ज़रूरी है, तभी आपको अप्रूवल मिल सकता है। नहीं तो आप ये ऐप जो है ओनली क्रिएट तो कर सकते हैं लेकिन मोनेटाइजेशन के लिए आपको अप्रूवल नहीं हो पाएगा। ध्यान देने वाली बात यह है, आप यहाँ पे अमेजॉन ऐप स्टोर जो फ्री अकाउंट होता है वो आप क्रिएट कर ले और आपके ऐप सबसे पहले वहाँ पे अपलोड कर ले।
अमेजॉन ऐप स्टोर ये सच में आपके ऐप को जल्दी अप्रूवल कर देगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो है जो कंपोनेंट है वो यूज़ कैसे करेंगे, जो हमें नए जो प्लेटफॉर्म है वहाँ पे जो प्रोवाइड किया है Kodular ने, बाकी जो प्लेटफॉर्म है वो तो आप जानते हैं कुछ वीक्स में वो डिलीट हो जाएंगे। चलिए फ्रेंड्स, हम अपने Kodular प्लेटफॉर्म में चलते हैं कि ये कंपोनेंट जो है Ad Manager का यूज़ कैसे करते हैं। हमें सेम मोनेटाइजेशन में जाना है, वहाँ पे एडवर्टाइजिंग एक ऑप्शन दिया है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये तीन ऑप्शन जो ऊपर है, बैनर ऐड, इंडस्ट्रियल ऐड और जो रिवॉर्डेड ऐड है, ये ही आपको दिखेंगे और बाकी प्लेटफॉर्म कुछ वीक में ही सब कुछ यहाँ से रिमूव कर दिया जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, मैंने दो कंपोनेंट ले लिया है, ब्लॉक्स में चलते हैं। सिंपली आपको स्क्रीन इनिशियलाइज करना है और जैसे आप आ, बाकी के जो कंपोनेंट यूज़ कर सकते हैं उसी तरह से यूज़ कराना है। सिंपली हमें जो, जो ऐड है, बैनर ऐड, हमें लोड कर देना है। इंडस्ट्रियल ऐड का ऐसा है कि आपको जब ऐड लोडेड हो जाएगी तो वो शो करना शुरू कर देगा। ऐड जो है यहाँ पे हम शो लगा देंगे। ओके, लोड जो है वो तो इनिशियलाइज, इनिशियलाइज जब होगी स्क्रीन तभी होगा, हमें तो सिर्फ ऐड शो करना है जब लोड कंप्लीट हो जाए। ओके, तो इस तरह से सिंपली जो हम इसके पहले भी यूज़ कर, कर सकते थे यही होगा। यहाँ पे चेंजेस बस एक फ्रेंड है, आ, जो चेंजेस है वो है आपका जो ऐप आईडी है, आप डायरेक्टली यहाँ पे यूज़ कर सकते थे, लेकिन इस तरह से आप ऐप आईडी यूज़ नहीं कर पाओगे। आपको single, single app ID use करना होगा, जो गूगल एड ऐप जो मैनेजर है वो आपको प्रोवाइड करेगा। Ad manager, Google ad manager जैसे आपका क्रिएट होगा, आपको एक सिंगल आईडी मिलेगी। आपको मल्टीपल आईडी पहले लगा सकते थे, आपको एक सिंगल आईडी मिलेगी और वो यहाँ पे मोनेटाइजेशन में यहाँ पर पेस्ट कर देना है और वो सिंगल आईडी पे मल्टीपल एड्स चलेंगे फ्रेंड्स। आपको बार-बार जो आईडी का चेंज करना पड़ता था वो प्रॉब्लम यहाँ पे आपका सॉल्व हो चुका है। तो आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, फोर्थ पॉइंट जीडीपीआर जो है आपका जब Google ad manager account open हो जाएगा तो इसके कुछ रूल्स है फ्रेंड्स, ये हम जल्दी डिस्कस करेंगे। यहाँ पे सिंपली आप एक ओवरव्यू देख लीजिए। इसके बारे में आपको और जानना है तो इस वेबसाइट की जो यूआरएल है मैंने डिस्क्रिप्शन में आपके लिए अवेलेबल कर दिया है, आप वहां से क्लिक करके ये पूरी इंफॉर्मेशन आप खुद चेक कर सकते हैं। और हम जो पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं फ्रेंड्स वो मोनेटाइजेशन को ही लेकर है, इसलिए हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे।
रिक्वेस्ट फॉर पे आउट, जब आपको पे आउट करना होगा, जब आपकी अर्निंग हो चुकी है तो पे आउट कैसे करना है उसके कुछ रूल्स यहाँ पे Kodular ने फिक्स किया है और आपके लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये जो पे आउट होगा वो 20 टू 25 ऑफ जो मंथ के होगा, नेक्स्ट मंथ के एंड में 20 से 25 तारीख के बीच में होगा। मतलब यहाँ पे आपको 5 दिन दिया है जो आपका पे आउट आपके अकाउंट में आएगा। और ये फ्रेंड्स देखिए, इसका एक स्क्रीनशॉट यहाँ पे प्रोवाइड किया है। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे पंद्रह डॉलर कम से कम आपके अकाउंट में जमा होना ज़रूरी है। एडमॉब में, एडमॉब में क्या होता था, आपको हंड्रेड डॉलर जमा करना पड़ता था तभी आपका जो है ट्रांजैक्शन होता था, आप उसके लिए ट्रांजैक्शन कर सकते थे, पे आउट हो सकता था। लेकिन आपके लिए बहुत अच्छी बात है फ्रेंड्स, पंद्रह डॉलर बहुत जल्दी अर्न हो जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट कर देना है उन्हें पे आउट के लिए, जैसे पंद्रह डॉलर आपके अकाउंट में जमा हो जाते हैं, पंद्रह या पंद्रह से ज़्यादा। देखिए फ्रेंड्स, आपको रिक्वेस्ट सेंड करना होगा विड्रॉल के लिए, दो से चार दिन जो है उसको लिए प्रोसेस हो जाएगा और यहाँ पे पंद्रह डॉलर आपके लिए विड्रॉल के लिए मस्ट है। तो फ्रेंड्स, ये चेंजेस, ये अपडेट आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। यहाँ पर प्रोसेसिंग पे आउट बैचेस दिया है, एवरी मंथ में जो है आपका अकाउंट में जो है मनी ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। बैंक अकाउंट यहाँ पे यूज़ करोगे तो कुछ टाइम लग सकता है, लेकिन अगर आप पेपल यूज़ कर सकते हो तो सेम डे में आपको पेमेंट मिल जाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट लास्ट पॉइंट जो है हम देखते हैं कि अगर आपका रेवेन्यू रुकता है, कुछ प्रॉब्लम आती है आपके विड्रॉल में, तो वो क्या-क्या हो सकती है। देखिए फ्रेंड्स, आपका जो रेवेन्यू है जो बैंक से ट्रांसफ़र नहीं हुआ है तो उसके कुछ रूल्स लिखा है, जो कंडीशन दिया है वहाँ पे इनसफिशिएंट बैलेंस, आपको पंद्रह डॉलर तो रहना ज़रूरी है। अगर आपके अकाउंट में कुछ मिसिंग है तो वो भी, उसके लिए भी आप रुका सकते हैं आपका पेमेंट। पर घबराने की बात नहीं है फ्रेंड्स, गूगल यहाँ पे इन्वॉल्व हो चुका है। अभी गूगल के साथ आ, इनका जो आ, हुआ है एग्रीमेंट, उस हिसाब से यह बहुत बड़ा और बहुत अच्छा टूल होने वाला है फ्रेंड्स। आपको Kodular से जुड़े रहना है। गूगल का पर्सनली इन्वॉल्व होना मतलब आप समझिए कि ये जो Kodular टूल्स है वो कितने ज़्यादा इम्प्रूव होने वाले हैं। बहुत सारे आइडियाज़ और यहाँ पे आ सकते हैं। मे भी हो सकता है कि आपका जो भी ऐप है डायरेक्टली प्ले स्टोर में भी आ जाए, क्योंकि प्ले स्टोर भी गूगल का ही है। तो फ्रेंड्स, इसमें से सबसे ज़्यादा आपको कौन सा जो अपडेट पसंद आया है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए। Thank you, thank you for watching.